कोटा एक कोचिंग हब कैसे बना कोटा एक इंडस्ट्रिल टाउन था पर फिर वहां की इंडस्ट्रीज फाइनेशल प्रॉब्लम से कारण बंद होने लगी इन्हीं इंडस्ट्रीज में काम करने वाले एंजिनियर वी के बंसल ने एक अल्टरनेटीव जॉब की तरह 1981 में क्लास 7 से 12 तक के सुड़न्स को पढ़ाना चुरू किया उन्हें बड़ा सक्सेस तब मिला जिब 1985 में उनके सुड़न्स ने जेई क्रैक कर आईटी में एडमेरिशन ली और फिर 1991 में बंसल क्लाचिस की शुरुवात हुई बाद में उनी की फैकल्टी से निकल कर कई टीचर्ज ने अपने इंस्टिटूट्स बनाए जिसे आरके वर्मा ने रेजोनास की शुरुवात की इसे कोटा में PG's, Rooms और मेंस के डिमांड बढ़ गई जिसे बाके विजनेसेस और लोकल्स को भी फायदा हुआ और ऐसे कोटा एक कोचिंग हब बन गया अगर ऐसे और पोस्ट देखना चाहते हो तो हमारी प्रोफाइल को ज़रूर विजिट करना